सांसद Rao Rajendra Singh से खास बातचीत की हमारे दिल्ली से पॉलिटिकल एडिटर राजीव तिवारी ने। उन्होंने क्या कुछ कहा, आइए आपको सुनाते हैं।
बीजेपी के वरिष्ठ नेता सांसद राव राजेंद्र जी हैं। सर, कल देखा गया जयपुर में बड़ी घटना घटी है, आरएसएस के लोगों पर धारदार हथियारों से हमला हुआ है, सभी लोग अस्पताल में एडमिट हैं, इलाज चल रहा है। पूरे घटनाक्रम को आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, इस प्रकार की इस प्रकार की वारदात को जितनी निंदा की जाए उतनी कम है। अ, सरकार से हम अपेक्षा भी करते हैं और ऐसा होगा भी कि जो भी इसमें दोषी हैं उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। अभी तो मैं सिर्फ इतना कह सकता हूं कि जिन लोगों को जो इसमें हताहत हुए हैं उनके ईश्वर से यही प्रार्थना करता हूं कि वह जल्दी स्वस्थ हों। और प्रशासन से मेरी भी बात हुई है और वहाँ हमारे जो स्थानीय मंत्री हैं कर्नल राज्यवर्धन सिंह जी और पूर्व हमारे प्रदेश अध्यक्ष और कैबिनेट मंत्री अरुण चतुर्वेदी जी, उन्होंने वो वहाँ जाकर उन्होंने उस व्यवस्था को, उस वारदात को जिन्होंने भी किया वहाँ घटनास्थल पे भी पहुंचे हैं और सख्त से सख्त कार्रवाई भी हुई है और लोग बाग उसमें अरेस्ट भी हो गए हैं जो वारदात करने वाले थे। लेकिन ये एक बड़ा एक संवेदनशील विषय है कि इस प्रकार की चीज़ करना और वो भी एक ऐसे समय करना जब किसी मंदिर पर वो बैठकर अपना जो भी धार्मिक कार्यक्रम था वो कर रहे थे।
सर, देखा जाए तो डबल इंजन की सरकार है, केंद्र में भी सरकार है, राज्य में भी सरकार है, लेकिन विपक्षी पार्टी जो कांग्रेस पार्टी है वो सवाल खड़ा कर रही है कि कानून व्यवस्था सही नहीं है।
देखिए, सरकार अपने स्तर पर पूरी तरीके से कानून व्यवस्था को बनाकर रखेंगे। जो आपके अभी हाल ही में आंकड़े आए ये भी दर्शाते हैं कि क्राइम रेट नीचे गई है। सुधार की आवश्यकता अगर है तो सुधार की सुधार और भी सुधारा जाएगा, लेकिन अभी तक की परफॉर्मेंस में ये देखा गया है कि जितनी जो पिछली बार जो आ, सरकारी आंकड़े थे और नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के आंकड़े थे, उन्होंने अभी लॉ एंड ऑर्डर को ठीक बताया, अच्छा बताया तुलनात्मक रूप से, लेकिन सुधार की और आवश्यकता है तो उसमें और सुधार की जाएगी और सख्ताई की जाएगी। इसमें कोई भी जो अपना आ, आ, कानून अपने हाथ में लेगा उसको न तो बख्शा जाना चाहिए और नहीं ऐसा होगा।
सर, एक आखिरी सवाल है, जो घटना घटी है क्या आपको लगता है ये सुनियोजित तरीके से है जिस तरह से हमला किया गया है, धारदार हथियार से किया गया है? क्योंकि आमतौर पर अगर तत्काल में झगड़ा होता है तो लोग एक दूसरे के ऊपर आरोप लगाते हैं, हाथ टॉक करते हैं, लेकिन हथियार से जो हमला किया गया है नहीं लगता कि सुनियोजित तरीके से हुआ है?
देखिए, यहाँ बैठ के दिल्ली बैठकर वहाँ की बात को इस प्रकार का मैं कोई निश्चित आपको उस पर उत्तर दूंगा नहीं, लेकिन मैं आश्वस्त हूँ कि प्रशासन और पुलिस जिस प्रकार से इसमें इन्वेस्टिगेशन कर रही है, ये पहलू को भी इन्वेस्टिगेट कर लिया जाए। आप जो कह रहे हैं ये भी अपने आप में उचित भी लगता है और इस प्रकार की इस इस बात में कहीं ना कहीं कोई अगर सत्यता है तो उस सत्यता के आधार पर उसका इन्वेस्टिगेशन का ये भी एक पहलू होगा। इन्वेस्टिगेशन के बाद ही ये पता पड़ पाएगा कि सुनियोजित था या तत्काल ही कोई आवेश में आके था, लेकिन ये इन्वेस्टिगेशन का एक बहुत महत्वपूर्ण पहलू है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपको। कैमरा पर्सन योगेंद्र के साथ राजीव तिवारी, सच बेधड़क, दिल्ली।
तो दोषियों पर सख्त कार्रवाई होगी। Rao Rajendra Singh को आप सुन रहे थे, जयपुर ग्रामीण से सांसद है। जयपुर में RSS के स्वयंसेवकों पर हमले का ये मामला है, जिस पर हमारे दिल्ली पॉलिटिकल एडिटर राजीव तिवारी सांसद Rao Rajendra Singh से बातचीत कर रहे थे। ये घटना बहुत निंदनीय है, उन्होंने कहा। पूरे मामले की जांच होनी चाहिए। साथ ही उन्होंने कहा कि सुधार की आवश्यकता है तो वो किया जाएगा।